और अब सीधे आपको तस्वीरें दिखाते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि सदैव अटल पर पहुँचे हैं।
हर व्यक्ति को विकास की मुख्य धारा से जोड़ने का है।
तस्वीरें आप देख रहे हैं। अटल जी को श्रद्धांजलि देने के लिए, अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए आपको बता दें कि आज पूरा देश याद कर रहा है अटल बिहारी वाजपेयी की आज जयंती है।
अटल जी ने भी अपने कार्यकाल के दौरान जिस भारत की तस्वीर अपने मन में बनाई थी, उसमें रंग भरने का कार्य कर रहे हैं देश के मौजूदा प्रधानमंत्री।
बीजेपी के कद्दावर नेता, बीजेपी के संस्थापक सदस्यों में से एक, साथ ही देश के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी।
आज का दिन सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है।
सदैव अटल से ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि है और अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए आज आम लोग भी यहां पर पहुंचेंगे।
सुहृदय, आदर्श नेता, अजात शत्रु, दूरदर्शी, संवेदनशील कवि, पत्रकार।
और अभी जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, यहां पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद हैं, गृह मंत्री अमित शाह मौजूद हैं।
अटल जी के व्यक्तित्व के इतने सारे विविध आयाम हैं कि हर व्यक्ति उनके अलग-अलग आयामों से प्रभावित होता है और उससे प्रेरित होकर इस देश को आगे ले जाने में अपना योगदान देने का प्रयास करता है।
अटल बिहारी वाजपेयी की लोकप्रियता का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि विपक्ष के नेता भी हमेशा अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में सकारात्मक बातें ही बोलते हमेशा सुनाई पड़े हैं। उनकी तारीफ वो लगातार करते रहे हैं। कि देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आप देख रहे हैं, राजनाथ सिंह भी आपको तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं, अमित शाह आपको दिखाई दे रहे हैं, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और आज सदैव अटल के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसानों से भी संवाद करने वाले हैं।
अटल जी ने कई कल्याणकारी योजनाओं की शुरुआत की थी।
छह राज्यों के किसानों के साथ बातचीत करेंगे और साथ ही साथ इस मौके पर
उनके कार्यकाल के दौरान ही भारत परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र बना था।
संसद के सेंट्रल हॉल में अटल बिहारी वाजपेयी पर एक किताब का विमोचन भी होगा।
जिन योजनाओं को अटल जी ने शुरू किया था और जिससे भावी भारत
इस वक्त आप देख रहे हैं बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह से राजनाथ सिंह वहां मौजूद हैं और आम लोग भी देखिए, आम लोग भी वहां पर पहुंचे हुए हैं अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने के लिए।
को दुनिया के अग्रणी देशों में ले जाने की पहल की थी, उन सभी को आगे ले जाकर उन सभी के माध्यम से देशवासियों को एक नई राह दिखाने, एक नए भारत की तरफ ले जाने के प्रति मौजूदा सरकार कृत संकल्पित।
आज अटल जी की जयंती का मौका है और इस दिन जयंती के मौके को गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है, यानी कि सुशासन के दिन के रूप में मनाया जाता है। और जाहिर तौर पर
अटल जी की रचनाएं और उन रचनाओं के माध्यम से यहाँ आने वाले तमाम लोग उनके अलग-अलग व्यक्तित्व के पहलुओं से रूबरू होते हैं।
सदैव अटल से ये तस्वीरें आप देख रहे हैं और आज के दिन अटल बिहारी वाजपेयी की कविताओं को भी याद किया जा रहा है। बाधाएं आती हैं आए, घिरे प्रलय की घोर घटाएं, पांव के नीचे अंगारे। तो बहुत सारी कविताएं पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की रही हैं। मैं गीत नया गाता हूं, जिस कविता का जिक्र करें उसका एक गूढ़ मतलब निकलता है जो जिंदगी के रहस्यों को बताता है, जिंदगी को कैसे जीना है, संघर्षों को बताता है और कैसे जीवन जीने की प्रेरणा देती हैं अटल जी की कविताएं, ये साफ तौर पर देखा जा सकता है।
वाजपेयी जी की सबसे बड़ी उपलब्धियों में उनकी महत्वाकांक्षी सड़क परियोजनाओं, स्वर्णिम चतुर्भुज और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को रखा जाता है।
मनोज तिवारी को भी इस वक्त आप देख रहे हैं, बीजेपी के बड़े नेता हैं और तमाम जो नेता हैं वो पहुंचे हुए हैं सदैव अटल पर। कई कैबिनेट मंत्री वहां मौजूद हैं। टूटे हुए तारों से फूटे वासंती स्तर,
अपनी कविताओं के माध्यम से देश की वर्तमान स्थिति और भविष्य की रूपरेखा खींचने वाले अटल जी
तो तमाम जो कविताएं हैं सदैव अटल पर लिखी गई हैं।
चूंकि अगर प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की बात करें तो जो उनके जीवन के संघर्ष रहे और जिस तरह से उन्होंने अपने जीवन की शुरुआत की, पत्रकारिता से शुरू करके वो देश के प्रधानमंत्री तक उनका जो सफर रहा वो वाकई में एक बहुत बड़ा उदाहरण है हर उस शख्स के लिए जो जीवन में, जो देश के लिए कुछ करना चाहता है।
जननेता के रूप में आज भी लोगों के दिलों में बसते हैं। उनके विचार, उनकी सोच, देश के प्रति समर्पण की भावना हर राजनीतिज्ञ को प्रेरित करती है
विजय गोयल को आप देख रहे हैं, शाहनवाज हुसैन भी आपको तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं। जो तमाम बीजेपी के जो नेता हैं वो आज पहुंचे हुए हैं।
कि देश के विकास में, देश की प्रगति में वो अपना सार्थक योगदान दे सके।
चूंकि सदैव अटल, जहां अटल जी की समाधि है, वहां पर पूरी उस सदैव अटल पर अलग-अलग पत्थरों पर जो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की कविताएं हैं वो लिखी गई हैं, ताकि जो भी यहाँ पर पहुंचे
शांति के प्रहरी और हमेशा अपने कार्यों से शांतिमय वातावरण कायम करने की उन्होंने लगातार
वो अटल जी की कविताओं के जरिए वो क्या कहना चाहते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं, किस तरह से जीवन को जीने की प्रेरणा दे रहे हैं, वो पढ़ें, ताकि उससे एक प्रेरणा हर इंसान को, हर शख्स को मिले।
कई ऐसे अवसर भी आए जब देश की संप्रभुता और एकता पर किसी ने आंखें तरेरी तो उसका भी
और अटल बिहारी वाजपेयी की लोकप्रियता का अंदाजा इस बात से लगाइए कि उनकी जो पहचान है उसकी तारीफ, जो उनका ऑरा रहा उसकी तारीफ विपक्ष के हर नेता ने की।
उन्होंने करारा जवाब दिया। अटल जी की सरकार के दौरान हुए करगिल युद्ध में भारत ने विजय हासिल की और दुनिया को ये संदेश दिया कि भारत झुकने वालों में से नहीं है।
एक बार संसद में भाषण दिया था जवाहरलाल नेहरू को, उन्होंने काफी घेरा था और उनकी तुलना चर्चिल से कर डाली थी। तब उस वक्त के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू बाहर निकले और जब अटल बिहारी वाजपेयी से मिले तो उनकी तारीफ की। चूंकि उनकी तारीफ किए बिना कोई नेता नहीं रह पाता था, उनका ऑरा ऐसा था, उनकी भाषा शैली ऐसी थी।
आज
और आज के वक्त में भी जो नेता हैं उनको अटल जी की भाषा शैली से प्रेरणा लेनी चाहिए।
शिक्षा पर बहुत ज़ोर दिया जाता है। दशकों से शिक्षा के महत्व को जन जन तक पहुंचाने के लिए सरकारें प्रयास करती रही हैं,
अगर किसी को घेरना है तो बहुत तरीके से वो घेरते थे ताकि सामने वाले को बहुत बुरा भी ना लगे और जो वो संदेश देना चाहते हैं वो संदेश उस तक पहुंच भी जाए।
लेकिन वो अटल जी ही थे जिन्होंने सर्व शिक्षा अभियान की पहल की थी।
और ये तस्वीरें आप सदैव अटल से देख रहे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि।
उनकी सोच ही थी कि 6 से 14 साल के बच्चों को मुफ़्त में शिक्षा दी जाए
सशक्त समृद्ध भारत के लिए अटल जी ने बहुत प्रयास किया, देश के प्रधानमंत्री रहे और देश के प्रधानमंत्री रहते कई महत्वपूर्ण फैसले किए
और उसी से प्रेरित होकर और उनके प्रयासों को आगे बढ़ाते हुए
और जिस आयाम तक उन्होंने देश को पहुंचाया उसका, उसको हमेशा याद किया जाएगा।
दशकों बाद देश को नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति मिली है।
तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये कार्यक्रम इस वक्त सदैव अटल पर चल रहा है और उसके बाद सेंट्रल हॉल जाएंगे प्रधानमंत्री।
सदैव अटल समाधि स्थल की बात करें तो समाधि के निर्माण में देश के अलग अलग हिस्सों से लाए गए पत्थरों का उपयोग किया गया है।
संसद में अटल बिहारी वाजपेयी पर एक किताब का विमोचन भी किया जाएगा
इस प्रकार की विविधता में एकता पर ज़ोर दिया गया है।
और वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसके बाद किसानों के साथ संवाद करेंगे। आज अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के मौके पर किसानों से बातचीत करेंगे।
अटल जी पूरे भारत को एक साथ लेकर चलना चाहते हैं।
चूंकि हम सब जानते हैं कि किसानों का धरना चल रहा है अपनी मांगों को लेकर, जो तीन कृषि कानून सरकार ने बनाए हैं, लगातार किसान उसका विरोध कर रहे हैं। अभी हमने पिछले दिनों देखा मध्य प्रदेश के किसानों से प्रधानमंत्री रूबरू हुए, गुजरात में जाकर किसानों से रूबरू हुए और आज छह राज्यों के किसानों से
माननीय राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी का आगमन सदैव अटल पर होता हुआ प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और रक्षा मंत्री उनकी अगवानी करते हुए।
रूबरू होंगे। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, तस्वीरों में देखिए आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ राष्ट्रपति की अगवानी करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी पहुँचे हैं और ये सीधे लाइव तस्वीरें आप बीच में देख रहे हैं। देखिए, पहले अमित शाह पहुँचे, फिर अमित शाह ने प्रधानमंत्री की अगवानी की और अब चूँकि ये पूरा प्रोटोकॉल रहता है, पहले कैबिनेट मिनिस्टर्स पहुँचते हैं, फिर प्रधानमंत्री पहुँचते हैं और फिर अब राष्ट्रपति पहुँचे हैं।
सबके आदर्श अटल बिहारी वाजपेयी को पुष्पांजलि अर्पित करने
राष्ट्रपति आगे गए हैं अटल जी को नमन करने के लिए, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए।
इस समय सदैव अटल जो उनकी समाधि है,
आप आप तस्वीरों में देख रहे हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद आगे की तरफ जाते हुए अटल जी की समाधि पर और उनके साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद हैं।
माननीय राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री
अमित शाह को आप देख रहे हैं तस्वीरों में, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद हैं
मौजूद। वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन भी इस अवसर पर यहाँ मौजूद हैं।
और पूरा देश आज अटल बिहारी वाजपेयी को याद कर रहा है। देश के प्रति जो उनका योगदान रहा है प्रधानमंत्री रहते हुए, उन्हें याद किया जा रहा है। और आप देखेंगे किस तरह से मुझे इतनी ऊंचाई कभी मत देना, तमाम जो उनकी कविताएँ रही हैं अगर आप पढ़ेंगे उसके बीच में जाएँगे, चूंकि जब भी कोई मौका होता था तो अटल बिहारी वाजपेयी जी अपनी कविताओं को ज़रूर सुनाया करते थे और लोगों की दरख्वास्त भी हमेशा रहती थी कि वो अपनी लिखी कविता को ज़रूर, उसकी दो पंक्तियां ज़रूर कहें।
आज अटल जी की बहुत याद आ रही है। उन्होंने कहा था, गुरु तो फिर भी उगेगा, धूप तो फिर भी खिलेगी, लेकिन मेरी बगीचे की हरी हरी दूब पर ओस की बूंद हर मौसम में नहीं मिलेगी।
और तस्वीरों में आप देख रहे हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद
सचमुच खो गई है वो पवित्र ओस की बूंद। माननीय राष्ट्रपति जी, भावभीनी श्रद्धांजलि, पुष्पांजलि, चरणांजलि प्रस्तुत कर रही हूँ, अर्पित कर रही हूँ श्रद्धेय अटल जी।
फूलमाला चढ़ाते हुए अटल जी की समाधि पर, उनको याद करते हुए, उनको नमन करते हुए, पुष्प सुमन अर्पित करते हुए ये तस्वीरें सीधे आप सदैव अटल से देख रहे हैं।
सचमुच खो गई है वो पवित्र ओस की बूंद, पर हमारे दिलों में प्रेरणा की लौ जला गई।
और News nation संवाददाता विकास भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। विकास, तस्वीरों में इस वक्त हम देख रहे हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं।
श्रद्धेय अटल जी आज हमारे बीच में नहीं।
अभी आगे का कार्यक्रम क्या रहने वाला है?
देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी जो भारत रत्न है और न सिर्फ बीजेपी के बल्कि वो एक उन्हें राष्ट्र का नेता माना जाता था और इस अवसर पर कई सारे कार्यक्रम बीजेपी की तरफ से भी आयोजित किए जाते हैं और सरकारी तौर पर भी आयोजित किए जाते हैं। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसानों से भी सीधे तौर पर बातचीत करेंगे। इसके लिए देश भर में कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। Delhi में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह खुद द्वारका में मौजूद हैं और वहां पे प्रधानमंत्री के संबोधन को किसानों के साथ और आम लोगों के साथ सुनेंगे। तो इस अवसर को पूरे देश भर में बीजेपी मनाती है और एक संदेश देने की कोशिश करती है और यही वो मौका होता है जिस मौके पर बीजेपी अपनी नीतियों को सामने सरकार के, सरकार की नीतियों की, पार्टी की नीतियों को लोगों के सामने रखती है।
भावभीनी श्रद्धांजलि, चरणांजलि।
तो हर साल बीजेपी इसको बड़े पैमाने पर मनाती है और आज भी और सीधे तौर पर प्रधानमंत्री, हालांकि वर्चुअली प्रधानमंत्री कई जगह पे जुड़ेंगे, सीधे नहीं जाएंगे, लेकिन बीजेपी के जो दूसरे नेता हैं और मंत्री हैं वो सभी मैदान में तैनात किए गए हैं अलग-अलग जगहों पे,
श्रद्धेय अटल जी ने मर्यादा तथा शिष्टाचार का हमेशा ख्याल रखा। माननीय प्रधानमंत्री जी श्रद्धेय अटल जी को अपनी प्रेरणा मानते हैं। अटल जी की कविताएं वे स्वप्न
जी।
जहां प्रधानमंत्री के वर्चुअल भाषण को लोग आम किसानों के साथ और आम लोगों के साथ सुनेंगे।
पिरोए हुए हैं, जिनको साकार करने के लिए उन्होंने कई वर्षों पहले कहा था
जी
बिल्कुल गुड गवर्नेंस डे के तौर पर विकास इसको बनाया जाता है।
कि आर्य श्रेष्ठ चाणक्य की संकल्प शक्ति लेकर, सम्राट चंद्रगुप्त की पराक्रमी वृत्ति अपनाकर,
तस्वीरें भी हम लगातार देख रहे हैं। आज अटल बिहारी वाजपेयी पर एक किताब का विमोचन भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करने वाले हैं और उसके बाद किसानों के बीच मौजूद रहेंगे। छह राज्यों के किसानों से वो बातचीत भी करने वाले हैं।
महात्मा बुद्ध की करुणा, तीर्थंकर महावीर का तप तथा गुरु गोविंद सिंह का तेज हृदय में धारण कर हमें संकटों पर विजय प्राप्त करनी है।
तो ऐसे में जब एक तरफ किसानों का आंदोलन चल रहा है, किसानों से बातचीत भी होगी, उनको गुड गवर्नेंस डे के जरिए समझाने की कोशिश होगी कि देखिए ये जो कानून लेकर आए हैं ये आपके लिए, आपकी बढ़ोतरी के लिए है, जो आपको आगे बढ़ाने के लिए है।
माननीय श्री राजनाथ सिंह जी, रक्षा मंत्री जी, उन्होंने श्रद्धा सुमन अर्पित किए।
तो क्या ये जो कोशिश है, ये कोशिश कितनी कामयाब होगी, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि किसान तो अड़े हुए हैं।
लोकसभा अध्यक्ष श्री ओम बिरला जी अभी श्रद्धा सुमन अर्पित करके आगे बढ़ रहे हैं। माननीय श्री अमित शाह जी, माननीय गृह मंत्री, उन्होंने श्रद्धा सुमन अर्पित किए।
विकास, आवाज आ रही है? चलिए विकास की जी जी विकास, अगर चलिए ठीक है, आज किसानों के साथ वो
जी, आपकी आवाज आ रही।
श्री
रूबरू होंगे, लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी की यही एक खासियत रही है, विपक्ष के नेता भी उनकी तारीफ करते थे, भले ही वो किसी को जितना मर्जी घेरे, इतने सलीके से और शब्दों का ऐसा चयन रहता था कि बुरा भी नहीं लगता था और संदेश भी चला जाता था।
विजय कुमार मल्होत्रा, भारत को शक्तिशाली तथा समृद्ध बनाकर विश्व में सम्मान का स्थान दिलाना है, ऐसा अटल जी कहा करते थे।
जी, निश्चित तौर पर अटल बिहारी वाजपेयी जो थे वो शब्दों के बाजीगर थे, कवि थे और एक।
अंधियारों में तूफानों की गति लेकर चलने और सृजन तथा प्रलय से एक साथ खेलने वाले राष्ट्रभक्ति के अद्वितीय आदर्श श्रद्धेय अटल जी को कोटि कोटि नमन। और अब अटल जी के परिवार के सदस्यगण रंजन जी, नमिता जी और निहारिका जी,
ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये सदैव अटल से तस्वीरें। आ, सबसे पहले राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने श्रद्धा सुमन अर्पित किए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राजनाथ सिंह और उनके परिवार वाले अब अटल बिहारी वाजपेयी को याद करते हुए, और उसके बाद बाकी जो आम लोग हैं वो भी यहाँ पहुँचे हुए हैं सुबह से ही अपने प्रिय नेता को याद करने के लिए, अपने प्रिय नेता को
अटल जी के परिवार के सदस्यगण श्रद्धा सुमन, भावभीनी स्मरणांजलि, भावांजलि अर्पित करते हुए यहाँ पर मौजूद है रंजन भट्टाचार्य जी, नमिता जी और निहारिका जी।
नमन करने के लिए।